हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं और कैसे चल रही है आपकी तैयारी? तो मुझे लगता है कि अब तक तो आप सारे चैप्टर्स का एक बार रिवीजन कर चुके होंगे, जहां तक मेरे जो नॉलेज में बात है, और नहीं तो थोड़ा सा जल्दी कीजिए, क्योंकि मुझे लगता है कि जब तक आपके एग्जाम आए आप दो चार बार रिवीजन कर चुके हो, और अगर मैं आपको कोई क्वेश्चन बताऊं तो आप कहें कि मैम ये तो हमें आता है। ठीक है, चलिए तो आज हम जो करने वाले हैं, देखो लॉन्ग और थोड़े वाले जो लॉन्ग होते हैं आ, उनको हम तो कर चुके हैं, दो तीन नंबर के जो होते हैं। आज हम शॉर्ट टाइप के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं, और मैं फिर से कहूंगी कि इंपॉर्टेंट का मतलब यहाँ पे ये है कि जो बार बार एग्जाम में आए हुए हैं, और आज मैं आ, वैसे मैं पहले भी लिख के लाई हूँ, लेकिन आज मैं ईयर भी लिख के लाई हूँ आपके लिए कि कौन कौन से ईयर में। बोर्ड नहीं लिखा है मैंने क्योंकि भाई बहुत मुश्किल है, भाई यूपी बिहार ऐसे लिखूंगी तो पूरा मेरा बोर्ड भर जाएगा, तो इसीलिए चलिए तो शॉर्ट टाइप के Important Questions करने वाले हैं। और पता है आपको क्या चल रहा है, तैयारी बोर्ड एग्जाम की चल रही है और आपकी भी चल रही होगी जोरदार तरीके से। तो बात करते हैं कि शुक्राणु के मध्य भाग में क्या पाया जाता है। सिंपल सा सवाल है, वन मार्क्स में आया हुआ है, और यहाँ पे देखो 2011 और 14 के अंदर दोनों बार, और ये ऑप्शन में था, जैसे कि बिहार और यूपी वगैरह में, राजस्थान में तो नहीं है शॉर्ट टाइप के ऑप्शंस में, लेकिन बिहार में स्पेशली शॉर्ट जो क्वेश्चन है उनके अंदर ऑप्शन है उनके पास। तो यहाँ पे जो है ग्यारह और 14 के अंदर आया हुआ है। पहला पूछा है कि भाई क्या है, तो उत्तर लिख देंगे, आता ही होगा आपको, है ना। मध्य भाग में क्या होता है, तो स्पर्म का अगर हम देखें, ये स्पर्म है हमारा, ठीक है, ये पूंछ है, बहुत शॉर्ट में बना रही हूँ। यहाँ पे मध्य भाग होता है, और मध्य भाग में आपको पता है क्या होते हैं, ऐसे डिजाइनदार, ये क्या होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं। ये क्या होते हैं, ये ये माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया। हम सिर्फ क्वेश्चंस नहीं कर रहे हैं, हम रिवीजन कर रहे हैं। ये आपको लगा होगा हमेशा कि मैं कोई क्वेश्चन का सिर्फ डायरेक्ट आंसर नहीं लिखती हूँ, उसे एक्सप्लेन करती हूँ और उससे जुड़ी हुई चीजें भी बताती हूँ। और आपको पता है इसको एक और नाम दिया जाता है, ये जो माइटोकॉन्ड्रिया की डिजाइन है मध्य भाग में, ये मध्य भाग है, ये हेड पार्ट है और ये टेल पार्ट है, ठीक है। मध्य भाग में ये जो माइटोकॉन्ड्रिया की घुमावदार हमारे पास लड़ी लगी हुई है, इसको क्या बोलते हैं, नीबेन कर्ण बोलते हैं। याद आ रहा है? तो इस पे भी सवाल आया हुआ है, निबेन कर्ण क्या होते हैं ऑब्जेक्टिव में एमसीक्यूज के अंदर, और इस चैप्टर के एमसीक्यूज हमने किए हैं तो काफी इसको एक्सप्लेन भी किया है। तो बात कर लेते हैं कि मध्यकाय में क्या होता है, तो हम कहेंगे कि मध्यकाय में माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया।
पाए जाते हैं। पूरा लाइन आप लिख लेंगे, मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिख रही हूँ। दूसरा हमसे पूछा है ध्वनि की इकाई ये क्या है, तो आप लिख देंगे कि ध्वनि की इकाई क्या है भाई, ध्वनि की इकाई क्या है, ध्वनि की इकाई डेसिबल है। ठीक है, एक और चीज जो यहाँ पे आपको बतानी है, डीबी जिसको कहते हैं, कि कौन सी लिमिट है जिसके बाद जो है ध्वनि प्रदूषण हो जाता है, किस सीमा के बाद ध्वनि की जो इकाई है वो ध्वनि प्रदूषण बन जाती है, तो वो हमें पता है क्या, कहाँ पे, 80 डीबी के बाद। हमारी एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है कि 80 डीबी से ऊंचा अगर कोई साउंड है तो वो हमारे लिए ध्वनि प्रदूषण है। ये भी पूछा हुआ सवाल है एक बार, इसलिए इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। चलिए नेक्स्ट की तरफ चले हम कि प्लाज्मिड डीएनए किस सूक्ष्म जीव में पाया जाता है। सिंपल सा सवाल है, देखो काफी बार 2011 1407 में भी आया हुआ है, और जैसे कि मैंने कहा ये सभी बोर्ड्स का है। मैंने आपसे कहा कि आपके चक्कर में मैंने अपने एग्जाम के लिए इतने मॉडल पेपर नहीं छाने होंगे जितने आपके एग्जाम के लिए छान लिए। तो भाई ये क्वेश्चन बहुत सारे बोर्ड में रिपीट हुआ है। क्या है देखो, अब रिपीट हुआ से मेरा मतलब ये नहीं है कि भाई इसी फॉर्म में आपको मिला है, किसी में ये एमसीक्यूज की फॉर्म में पूछा हुआ है, किसी में शॉर्ट टाइप की फॉर्म में पूछा हुआ है, तो वो सारा मिला के मैंने बोला है। कई बच्चों का नहीं मेरे पास 2011 का पेपर है, मेरे तो नहीं रिपीट हुआ, ऐसा नहीं है। देखो एमसीक्यूज में भी ये क्वेश्चन बन सकता है ना कि प्लाज्मिड डीएनए किस सूक्ष्म जीव से पाया जाएगा, चार ऑप्शन, तो ऑप्शनल में था या शॉर्ट टाइप में था, मैंने उसका ईयर लिख दिया है। तो बताओ जरा क्या आंसर होगा इसका। इसका आंसर क्या है, किस सूक्ष्म जीव से लेते हैं आप प्लाज्मिड डीएनए? तो हमारे पास बलि का बकरा जो है eco R one, E coli, Escherichia coli के जो है हम क्या करते हैं नाम से इसको जानते हैं, और इसको बलि का बकरा भी कहा था मैंने आपको, अगर ध्यान हो तो। तो इससे हमें प्लाज्मिड मिलता है, ठीक है। और भी है हमारे पास सोर्सेज, लेकिन क्योंकि ये बड़ा फेमस है, ज्यादातर इसी का उपयोग करते हैं, तो इसका नाम हम लिख सकते हैं। टिटनेस किस बैक्टीरिया के कारण होता है? ये देखो टिटनेस किस बैक्टीरिया के कारण होता है, मैंने आपको टीके पढ़ाए थे और कहा था कि ध्यान रखना कई बार इनकी डिजीज, ये मैं आपको बता दूं, मुझे याद है ये बिहार वालों के पूछा हुआ क्वेश्चन है। टिटनेस जो है किस बैक्टीरिया से होता है, तो टिटनेस किससे होता है? क्लॉस्ट्रीडियम, क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी, टिटेनी से होता है, ठीक है। अपना अपना आंसर लिखते जाओ भाई चैट बॉक्स में, या खुद एनालिसिस कर लो कि आपका रिवीजन कैसा चल रहा है, क्योंकि ये मिक्स क्वेश्चंस है, सारे सारे चैप्टर्स के कुछ कुछ क्वेश्चन है। अच्छा, इससे जुड़ी हुई एक्स्ट्रा बातें, इसके लिए कौन सा टीका लगाया जाता है, तो वैक्सीनेशन कौन सा यूज करते हो भाई? डीपीटी का टीका। डीपीटी की फुल फॉर्म क्या है? डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनेस, ठीक है। ये टिटनेस का ही टीका है, चाहे डिप्थीरिया का पूछ ले, चाहे पर्टुसिस का पूछ ले, चाहे टिटनेस, यही टीका है, इसकी फुल फॉर्म भी यही है। ये हमने एमसीक्यूज में भी किया हुआ है, शायद कहीं ना कहीं हमने इसको किया है और चैप्टर के अंदर तो किया ही है। खैर चलिए नेक्स्ट की बात करें अगर हम, तो हमारे पास है कि अगारोस का प्रयोग किस काम में किया जाता है? 2004, और ट्वेल्व के अंदर पूछा हुआ है। ये भी एक बार एमसीक्यूज में पूछा हुआ है और जब हम इस, इस वाले चैप्टर के एमसीक्यूज करने वाले हैं तो इस चैप्टर के एमसीक्यूज में भी आपको ये सवाल मिल जाएगा क्योंकि ये आया हुआ सवाल है और शॉर्ट में भी पूछा हुआ है। तो अगारोस का प्रयोग हम कहाँ करते हैं भाई? इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर करते हैं। किसके अंदर करते हैं? इलेक्ट्रोफोरेसिस में। जुड़ी हुई बातें देखो, एक्स्ट्रा ज्ञान तो मैं देकर जाऊंगी, चाहे क्वेश्चन कोई भी हो, आपका रिवीजन होता है। मिलता किससे है ये जल्दी से बताओ कि अगारोस जो है, जो अगार अगार से बनता है, वो किससे मिलता है? जल्दी से चैट बॉक्स में बता दो, फिर मैं अपना आंसर बताती हूँ। तो अगार अगार जो है, बोलने वाली हूं मैं आंसर, अगार अगार जो है एक प्रकार की एल्गी से मिलता है और उस एल्गी का क्या नाम है? रेड एल्गी। इसके एमसीक्यूज आएंगे, उसमें भी ये क्वेश्चन आएगा, मैंने लिया है वहां पे, एमसीक्यूज आने वाले हैं इस चैप्टर के। अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम आपने वन शॉट नहीं करवाया जिस चैप्टर का, उसके भी आप एमसीक्यूज डाल रहे हैं। भाई वन शॉट पे ही जिंदा हो क्या? पैरासाइट बने हुए हो, परजीवी बने हुए हो क्या? चैप्टर पढ़ लिया, रिवीजन आप खुद कर रहे हो, मेरे वन शॉट के बाद ही आप एमसीक्यूज करोगे ऐसा सोच रहे हो। अगर हम वन शॉट के हिसाब से एमसीक्यूज करवाएंगे तो फिर इस साल तो सारे एमसीक्यूज नहीं हो पाएंगे, क्योंकि वन शॉट संडे संडे होते हैं। और मुझे ये है कि मैं आपको सब कुछ दे दूं आपके हिसाब से, एमसीक्यूज तो कम से कम सारे चैप्टर के। वन शॉट का ऐसा चल रहा है कि अभी हमारे पास टाइम है तो मैं सीक्वेंस वाइज चल रही हूँ वन शॉट के लिए, जैसे कि चैप्टर नंबर नाइन का वन शॉट आने वाला है हम्म संडे को। लेकिन अगर हमें नहीं टाइम मिला तो फिर हम इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के पहले एमसीक्यूज मतलब वन शॉट लेना शुरू कर देंगे और बीच में इन्वायरमेंट वाला चैप्टर छोड़ देंगे, क्योंकि वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। पीछे वाला लास्ट चैप्टर तो पॉल्यूशन पॉल्यूशन है, तो इंपॉर्टेंट चैप्टर के वन वन शॉट में पहले लाना शुरू कर दूंगी जब भी मुझे ऐसा लगा कि नहीं अब टाइम कम है और काम ज्यादा है। ठीक है, बाकी देखो वन शॉट पे डिपेंडेंट मत रहना। वन शॉट उनके लिए है जो दो तीन बार चैप्टर रिवाइज कर चुके हैं, या उनके लिए जिन्हें पूरा चैप्टर पढ़ना ही नहीं है, पासिंग मार्क्स लाने हैं, वन शॉट में हमारा काम हो जाएगा। ठीक है, उनके लिए तो भाई जो अच्छे नंबर लाना चाहते हैं वो तो भाई सभी देखेंगे, ठीक है, उनको तो सब देखना है, एक एक क्वेश्चन देखना है और हर क्वेश्चन में कुछ नया होता है, ये आपको पता ही है। अच्छा, रेड एल्गी अभी तक आपने आंसर दे दिया होगा, रेड एल्गी से मिलता है और उसमें भी रेड एल्गी से कौन सी एल्गी है भाई? जेलिडियम। और दूसरा क्या है? ग्रेसिलेरिया। ग्रेसिलेरिया ये वैसे आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा बच्चों, लेकिन देखो बिहार वाले स्पेशली मैं बहुत बार बोल चुकी हूँ कि बिहार के पेपर में मुझे इलेवेंथ कनेक्ट करती हुई बहुत बार मिली है। तो बिहार वाले बच्चे थोड़ा सा सतर्क रहें, हर चीज को ध्यान से पढ़ें, क्योंकि ऊट पटांग क्वेश्चंस हैं वहां पे। यूपी, एमपी, राजस्थान वालों को तो आपको बता ही दिया, फिक्स से क्वेश्चंस है उनके तो शांति। और एमपी का पेपर आपने देख ही लिया होगा, क्या मजेदार पेपर था, मस्त वाला एकदम। कृषि बीज का एक उदाहरण, कृत्रिम बीज का एक उदाहरण बताओ। कृत्रिम बीज मतलब आर्टिफिशियल बीज। अब आर्टिफिशियल बीज का मतलब ये नहीं कि जो बीज आपने बनाया है, यहाँ पे कृत्रिम बीज से मतलब है कि जहां पे हमने या तो कोई जैव प्रौद्योगिकी का यूज करके बनाया हो, जैव प्रौद्योगिकी का यूज करके कोई बीज बनाया हो, या फिर हमने जो सूक्ष्म जीव है उनसे यूज करके, जो हमारे चैप्टर हैं उनसे रिलेटेड बात कर रही हूँ, सूक्ष्म जीवी का यूज करके हमने कोई उन्नत किस्म के बीज बनाए हो, उन्नत किस्म के बीज बनाए हो, उनकी बात करनी है। तो बताओ कौन कौन से बनाए, याद आ रहा है? कुछ नहीं बेटा, सिंपल सा है, बस उलझाने के काम है ये आपको, और कुछ नहीं। थोड़ा सा ध्यान, इसीलिए इस प्रकार के क्वेश्चंस मैं ज्यादा करवा रही हूँ। भले ये छोटे छोटे लगते हैं मैम एक एक नंबर के क्या क्वेश्चन करवा रहे हो, लेकिन ये एक एक नंबर आपको भारी पड़ जाएगा। अच्छा, यहाँ पे आपने देखा मैंने डायग्राम बनाया, आप भी बना सकते हैं, है ना। थोड़ा सा पूरा बनाना भाई, मैंने तो आधा ही बना दिया, ठीक है। पूरा ये ऐसे गोला नहीं, ऐसे कैप। क्या है ये? एक्रोसोम है और ये केंद्रक है, लिख दोगे, पूछ तो लिख ही दोगे, थोड़ा बहुत इंप्रेशन। अच्छा, जब हम चल रहे थे जहां पे, वापस वहां आ जाते हैं। तो भाई कौन कौन से, एक तो आपने क्या बनाया है भाई, बीटी कपास, अल्फा कैरेट, ठीक है, अल्फा कैरेट नाम का हमने क्या बनाई है भाई, एक कैरेट बनाई है, गाजर बनाई है, जिसमें अल्फा कैरेट नाम दिया है उसको, उस बीज को, उसमें विटामिन ए बहुत ज्यादा है। और क्या बनाया है आपको पता है? ये तो एक ही पूछा है, मैं और बता देती हूँ। सेवर, क्या सेवर? टमाटर सेवर बनाया है भाई हमने। क्या होता है टमाटर सेवर? ये ऐसा टमाटर है जो जल्दी सड़ता नहीं है। ये सब हमने अलग अलग प्रकार के बीज और ये सब बनाए हुए हैं, ठीक है। Alpha carrot, beta cotton, beta brinjal. सबसे पहला कौन सा बीटी से यूज किया था हमने? बीटी ब्रिंजल हमने सबसे पहले बनाया था, कपास तो बाद में आया था। अगर बीटी कॉटन का सबसे पहला बनाया पूछ ले तो आप क्या लिखोगे? बीटी ब्रिंजल बनाया है सबसे पहले। बैंगन फेमस भले कपास हो, लेकिन बनाया पहले बैंगन है, ये मैंने आपको क्लास के अंदर बनाया बताया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट के अंदर आ जाए। अब बहुभ्रूणता से आप क्या समझते हैं? बहुभ्रूणता क्या है? एक से ज्यादा बहु और भ्रूणता, जिसको हम क्या बोलते हैं? पॉलीएम्ब्रियोनी।
पॉलीएम्ब्रियोनी कह रहे हैं। इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीजें मैंने ऐड की है हमारे क्लास से, थोड़ा सा और दो पॉइंट ऐड किए मैंने। क्या है पॉलीएम्ब्रियोनी? जब किसी युग्मनज से दो या दो से अधिक प्रकार के भ्रूणों का विकास हो जाए, या डायरेक्टली आप लिख दो, दो या दो से अधिक भ्रूणों के निर्माण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बहुभ्रूणता कहते हैं। सामान्यतः एक बीज के अंदर अगर पौधों की बात करें तो एक ही भ्रूण होता है और एक जीव के अंदर एक ही भ्रूण होता है। लेकिन कई बार ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि हमारा जाइगोट जो है वो विभाजित हो जाए, या पादपों में अगर हम बात करें, क्योंकि हमने बहुभ्रूणता जनरली प्लांट वाले चैप्टर के अंदर पढ़ा है कि प्लांट के अंदर हमने देखा था कि कई बार कोई कोशिका जो है वो भ्रूण बना देती है। भ्रूण के अलावा कोई कोशिका, चाहे वो भ्रूण कोश की हो, याद तो आ रहा है ना चैप्टर नंबर सेकंड, चाहे वो भ्रूण के अलावा कोई भ्रूण कोश की कोशिका हो, चाहे बीजांड काय की कोशिका हो, ये भी भ्रूण बना देती है। ये सारी बातें हमने पढ़ी हुई है, तो हमें यहाँ पे ध्यान रखना है कितने नंबर का है। वैसे ये सवाल सिर्फ एक नंबर में आया था, तो मैं उस हिसाब से एक नंबर के हिसाब से तो बड़ा ही बता रही हूँ, वो इसीलिए कि ज्यादा आ जाए तो आप क्या पॉइंट ऐड कर सकते हो। ये जो मैंने अभी बोले वो तो लिख ही दोगे, वो तो सभी लिखेंगे, बुक के अंदर ही है कि कब कब बहुभ्रूणता हो सकती है, ठीक है, जो अभी मैंने सिचुएशंस बताई। लेकिन और क्या लिख सकते हो, जाइगोट की विभाजित कोशिका को ब्लास्टोमियर कहते हैं। ब्लास्टोमियर क्या है? जाइगोट से पहले मोरुला बनता है, फिर ब्लास्टुला बनता है, जिसमें जो कोशिकाएं होती हैं उनको हम ब्लास्टोसिस्ट भी कहते हैं। तो भाई ब्लास्टोसिस्ट भी लिख दोगे तो सही है, वैसे ब्लास्टोमियर उसकी कोशिकाओं को कहते हैं, ठीक है। ब्लास्टोसिस्ट, ब्लास्टोसिस्ट बनता है और फिर वो क्या होता है, इंप्लांट होता है, ठीक है। यदि ब्लास्टोमियर को आरंभिक अवस्था में ही पृथक कर दिया जाए तो प्रत्येक ब्लास्टोमियर से संपूर्ण इंडिविजुअल, इंडिविजुअल का मतलब, इंडिविजुअल का मतलब क्या है भाई, पृथक रूप से, व्यक्तिगत, व्यक्तिगत मतलब एक अलग भ्रूण बन जाएगा, ठीक है। यह स्तनियों में कौन सा होता है, ये हमने क्लास में नहीं देखा है, तो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज है, इसको नोट कर लें। यह स्तनियों में कहां से होता है, एर्मोडिलस में के अंदर होता है, ठीक है, एर्मोडिलस के अंदर। एर्मोडिलस एक स्तनी है जिसके अंदर बहुभ्रूणता देखी जाती है। अब पौधों में तो देखते ही हैं, पौधों का क्या एग्जाम्पल है, प्लांट्स में क्या एग्जाम्पल देखे थे हमने बहुभ्रूणता के अंदर, सिट्रस फ्रूट, सिट्रस फल, ठीक है, उसमें हमने संतरा, नारंगी ये सब देखे थे। कई बच्चे बोल रहे होंगे मैम संतरा और नारंगी एक ही होता है, नहीं, वो आपकी गलतफहमी है। चलो आ जाओ, और इंसानों में भी बहुभ्रूणता होती है, बिल्कुल होती है, जिसका एग्जाम्पल हमने पढ़ा है, एक वीडियो भी बनाया है, जुड़वा बच्चे कैसे होते हैं, ठीक है, वो यूट्यूब पर पढ़ा है Learn and Share के, तो आप देख सकते हैं कि कैसे जुड़वा बच्चे होते हैं जिन बच्चों ने नहीं देखा है। इसमें एक ही जाइगोट के विभाजित होने से चार से आठ यंग वंस, यंग वंस का मतलब देखो मैंने जानबूझ के यहाँ इंग्लिश लिखी है क्योंकि मैंने आपसे कहा है कि भाई पेपर के अंदर कई जगह पे मुझे मॉडल पेपर में इंग्लिश मिल रही है, ठीक है, और नाम भी बताया मैंने किसको सतर्क रहने की जरूरत है, बिहार वाले बच्चों को, उनके बहुत इंग्लिश चेपी हुई आ रही है, ठीक है। तो यंग वंस का मतलब नए संतति, जिसको हम ऑफस्प्रिंग भी कहते हैं, है ना, युग्म नया जो बेबी होता है जिसको नवोद्भिद भी कहते हैं, नवोद्भिद, नवोद्भिद मतलब नया भ्रूण या नया बीज का निर्माण होता है जो एक ही लिंग के होते हैं, ठीक है। इनका वैसे इंसानों में ये बदल सकता है, सेक्स अलग भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करेगा। मैंने आपको बताया है जुड़वा बच्चे कैसे होते हैं उसमें कि, अ, लिंग सेम कब होंगे, मतलब सेक्स सेम कब होंगे और कब डिफरेंट होंगे, ठीक है। तो निर्माण हो सकता है। मानव के अंदर जो आइडेंटिकल ट्विंस है, आइडेंटिकल ट्विंस की बात करिए हमने उस वीडियो के अंदर, वो पॉलीएम्ब्रियोनिक का उदाहरण है, एक से ज्यादा भ्रूण बनते हैं, ठीक है। उसमें क्या होता है, एक ही जाइगोट जो है, एक ही जाइगोट जो है वो दो भागों में बढ़ जाता है, इससे एक बेबी बन जाता है, इससे दूसरा बेबी बन जाता है। और अगर ये एक ही जाइगोट से बने हैं तो इनके सेक्स भी सेम होंगे, अगर ये बॉय है तो ये भी बॉय होता है। दूसरी कंडीशन क्या होती है, दूसरी कंडीशन में हमने ये बात की थी कि अगर जाइगोट ही दो बने, जाइगोट ही दो बन जाए तब ऐसा सिचुएशन हो सकता है। कई बार क्या होती है, दोनों ओवरीज एक साथ एग डालना शुरू कर देती है, तो दो एग होते हैं, दोनों से एक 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 स्पर्म जो है वो बनने लग जाता है। तो यहाँ पे सेक्स अलग हो सकते हैं, ये बॉय बॉय भी हो सकता है, ये गर्ल गर्ल भी हो सकती है, ये गर्ल बॉय भी हो सकता है। ये बात हमने सारी उस वीडियो के अंदर की है। चलो, ये हमारा उद्देश्य नहीं है अभी, है ना। और सिचुएशन कंडीशंस आप बता सकते हैं, इंसानों की तो हमें नहीं करनी क्योंकि हमारे, अ, उसके अंदर है ही नहीं सिलेबस के अंदर। हमें प्लांट वाली बात करनी है तो मैंने आपसे कहा कहाँ कहाँ बन सकता है, या तो, अ, जो युग्मनज है वो डिवाइड हो जाए दो भागों में, एम्ब्रियो सेक की कोई कोशिका जो है, या तो सहायक कोशिका या कोई भी कोशिका खुद भ्रूण बन जाए, या बीजांड का है न्यूसेलस की कोई कोशिका भ्रूण का निर्माण कर दे। ये तीन चार कंडीशन हमने पढ़ी हुई है, वो आप लिख सकते हैं अगर ज्यादा नंबर में आए तो। आरोपण किसे कहते हैं और यह क्रिया कब प्रारंभ होती है? आरोपण को क्या कहते हैं? इंप्लांटेशन। इंप्लांटेशन कब होता है भाई?
जब युग्मनज बन जाता है, युग्मनज से मोरूला ब्लास्टुला, और ब्लास्टुला फिर क्या बनता है, जो हमारी यूट्रस की वॉल है फीमेल की, फीमेल की यूट्रस की वॉल है, वहां पे आ जाता है। कौन से डे पे आता है यही पूछ रहा है वो, कब प्रारंभ होता है। ये ब्लास्टुला आ गया है और ब्लास्टुला धीरे धीरे क्या हो जाता है, गर्भाशय की दीवार के अंदर फिट हो जाता है, यानी कि फिक्स हो जाता है, समाहित हो जाता है। उसे ही हम क्या कहते हैं, आरोहण या इम्प्लांटेशन कहते हैं। कब होता है ये, सेवंथ डे पे होता है, ठीक है। लेकिन कई बुक्स, जैसा मैंने पहले भी बात की होगी, कई बुक्स इसको लिखती है छह से बारह के बीच कभी भी हो सकता है, लेकिन जनरली एक एवरेज हम जब निकालते हैं तो हम ये कहते हैं कि सातवें दिन पे इम्प्लांटेशन हो जाता है। स्रावी फेज के जब चल रही होती है, ग्लूकोज का सिक्रीशन होता है, कुछ याद आ रहा हो आपको, है ना, मेरी बताई हुई क्लासेस में से। ब्लास्टोसिस्ट के माता के गर्भाशय की दीवार में स्थापित होने की क्रिया को आरोपण या इम्प्लांटेशन कहते हैं। यह क्रिया निषेचन के सातवें दिन होती है। इस क्रिया में भ्रूण का भ्रूणीय सिरा गर्भाशय के आंतर स्तर, गर्भाशय का आंतर स्तर कौन सा है, एंडोमेट्रियम। एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम मतलब आंतरिक सतह जो रहती है, ये वाली डिजाइन वाली, ये है ना, इसके अंदर समाहित होता है ना आंतरिक गर्भाशय भित्ति। एंडोमेट्रियम की दीवार के अंदर क्या हो जाता है, धस जाता है। और निर्माण किसका होता है फिर, प्लासेंटा का, अपरा का निर्माण होगा, ठीक है, प्लासेंटा। बस इतना सा लिखना है भाई, एक नंबर में ही था ये क्वेश्चन, ठीक है, इसलिए ज्यादा कुछ हमें लिखना नहीं है, छोटे छोटे क्वेश्चन ही हैं आज। अब है ये देखो, ये सवाल तो बहुत पुराना हो गया है, ये मैंने ईयर भी कम ही लिखे हैं जिस हिसाब से ये सवाल आया हुआ है, कभी शॉर्ट में, कभी फिलिंग द ब्लैंक्स में, कभी, अ, एमसीक्यूज के अंदर, कभी कहीं, ठीक है। एक संकर क्रॉस द्वारा द्विसंकर क्रॉस के फिनोटिपिक अनुपात को लिखें। एक संकर वाला भी फिनोटिपिक लिखना है, द्विसंकर वाला फिनोटिप भी लिखना है, या फिर अथवा में आया हुआ है ये क्वेश्चन है भाई, या है यहाँ पे, ठीक है, नहीं इसी का पार्ट है भाई, ये दो नंबर वाला होगा, दो नंबर वाला होगा, अथवा में नहीं है, दोनों के आंसर देने हैं। उत्परिवर्तन को परिभाषित करें, अथवा में नहीं था ये, 2011, 2008, 2014, 15, 9। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं कि हर साल ये दो आए हैं, मतलब कि मैंने दोनों के मिला के ईयर लिख ली थी, लिख लिए यहाँ पे कि ये भी आया हुआ है, ये भी आया हुआ है, ठीक है, दोनों के मिला के, और कम ही लिखे हैं जो ईयर है, क्योंकि आपको पता है अगर सारे ईयर मैं ढूंढने जाऊंगी तो मैं ईयर ही ढूंढती रह जाऊंगी, ठीक है, मेरा जो है न्यू ईयर बन जाएगा।
चलिए बात करें सबसे पहले वाले की, एकल संकरण संकरण, ठीक है। एक संकरण में क्या होता है भाई? फिनोटाइप। फिनोटाइप किसको कहते हैं? जिसको हम बाहर से देख पाते हैं, बाहरी आकारिकी रूप को देखने से जो हमें दृश्य दिखाई देता है, प्रदर्शित होता है, उसे हम फिनोटाइप कहते हैं। एकल संकरण संकरण में क्या था भाई? तीन अनुपात एक। एफ वन पीढ़ी में तो सभी लंबे थे, उसमें तो कोई अनुपात था ही नहीं, इसलिए हमें दूसरा वाला लिखना है, एफ टू वाला। द्वि में क्या था? द्विसंकर संकरण में क्या फिनोटाइप था? तो नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, यही था। बिल्कुल इजी सा सवाल है। दूसरे की अगर हम बात करें, उत्परिवर्तन किसे कहते हैं, सभी बता देंगे। जीवों के गुणसूत्रों या क्रोमोसोम में होने वाले आकार की संख्या की, की परिवर्तन और अचानक, ये वर्ड जरूर जोड़ना है, अचानक होने वाले परिवर्तनों को हम म्यूटेशन या उत्परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। उत्परिवर्तन किसी जीव के आनुवांशिक बदलाव को कहते हैं जो कि गुणसूत्र की संख्या, संरचना और जीन में बदलाव से होता है। परिभाषा भी मैंने अभी बोली, वैसे भी लिख सकते हैं जैसे मैंने क्लास में लिखवाई है। फिर से बोल दूं, जीवों के गुणसूत्रों में होने वाले सांख्यिकी या संख्या, आकार और आकृति में होने वाले परिव-, अचानक होने वाले परिवर्तन उत्परिवर्तन कहलाता है। किसने बताया था उत्परिवर्तन? तो उत्परिवर्तन सबसे पहले ह्यूगो डी व्रीज ने बताया था। पता है कि नहीं आपको किसने बताया था भाई? पॉइंट नंबर वैसे कम है लेकिन वही एक्स्ट्रा बायो उड़ेलनी है मुझे, मैं उड़ेल के रहूंगी। Hugo de Vries, Hugo de, Hugo de Vries ने बताया था, ठीक है। और उन्होंने एक सिद्धांत दिया था, उस सिद्धांत का नाम क्या था? उस सिद्धांत का नाम क्या था? उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत, उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत, सिद्धांत। इन्होंने किस पर काम किया था, इस किस पे काम किया था ये भी याद करेंगे, प्रीमरोज के अंदर। प्रीमरोज का भी पूरा नाम क्या है? आगे वाले बोर्ड पे लिख दूं क्या? नहीं, इधर इधर कर लूं क्या? यहाँ पे थोड़ी सी जगह है, ठीक है, यहाँ पे लिख रही हूं मैं, इवनिंग प्रीमरोज, इवनिंग प्रीमरोज पे इन्होंने काम किया था। इसका साइंटिफिक नेम क्या है? इसका साइंटिफिक नेम क्या है? ओइनोथेरा, ओइनोथेरा लेमार्कियाना, लेमार्कियाना।
ठीक है, ओइनोथेरा भी मैंने लिखा है, एक्चुअली इसकी स्पेलिंग ऐसी है, ओइनोथेरा, ऐसी स्पेलिंग है भाई इसकी, ओइनोथेरा लेमार्कियाना, लेमार्कियाना याद हो जाएगा। इवनिंग प्रिमरोज पे किया था इन्होंने, और सिद्धांत क्या दिया था, उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत। और शायद इनकी एक बुक भी है द थ्योरी ऑफ म्यूटेशन, ऐसे कुछ बुक भी है इनकी, ठीक है। तो ये लिखना है भाई, परिभाषित करने के लिए ही बोला था, लेकिन एक्स्ट्रा हम लिख सकते हैं, हमें हक है, ठीक है। चलो आ जाओ, अब नेक्स्ट है द्विसंकरण क्रॉस के जीनोटाइप का अनुवाद। देखो मैंने कहा ये सवाल बहुत है तो भाई लिख सकते हैं, क्या जीनोटाइप लिखोगे भाई, जीनोटाइप बताना है द्विसंकरण का, क्या बताया है, 121, 242, शॉर्ट में याद करवाया है ना, 121, ये हो गया 121, 242, 121 हो गया भाई जीनोटाइप खत्म। रेशम के, अच्छा कई बच्चों के उलट फेर ऐसे पता नहीं क्या क्या ही दे रखा है, वो इधर से उधर इधर से उधर कर रखा है, हमें तो भाई जैसे याद हो रहा है वैसे ही करेंगे, ठीक है। रेशम के चार किस्म के नाम क्या है, वो कई बच्चे मुझे कमेंट में, एक बार मैंने जब बताया था तो बच्चे ने कमेंट में लिखा है मैम हमारे इसमें तो two four one one two one two ऐसे कुछ लिखा हुआ बताया उसने, तो भाई इसी को उसने इधर उधर कर दिया है, तो ये ज्यादा याद करना आसान है ना बच्चों इसके कंपैरिजन में, तो इसको क्यों करें, है ना, अपना दिमाग क्यों खराब करें। रेशम की चार किस्में, तो भाई चार किस्में देख लो। एक तो तेसर रेशम बता देती हूँ मैं, ये उटपटांग वाला सवाल जो आपको दिख रहा है बिल्कुल बिहार वाले बच्चे समझ गए, उन्हीं के पेपर में आया हुआ है, और शायद 2015-17 पता नहीं कौन सा पेपर था उसके अंदर था। मूंगा रेशा, मलबरी रेशे और अंडी रेशम, ठीक है, ये रेशम के प्रकार है। एनसीईआरटी में इसके बारे में कुछ नहीं है, लेकिन पूछा है एक बार, हो सकता है वो सिलेबस वाला दिक्कत की वजह से पूछा हो, जैसे कि मैंने कहा सिलेबस बाद में बदला है, तो अभी तक बिहार वाले इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पाए हैं कि सिलेबस बदल गया है, ठीक है। पॉलीप्लॉइडी को परिभाषित करें और बहु एलील क्या है। पॉलीप्लॉइडी, पॉलीप्लॉइडी क्या था, किसी भी गुणसूत्र समुच्चय के एक से ज्यादा प्रतियां पाया जाना क्या कहलाता है, पॉलीप्लॉइडी पाया जाता है। उत्परिवर्तन के अंदर हमने पढ़ा था, जब हमने पढ़ी है सुगुणिता, सुगुणिता पढ़ी थी जिसको हमने यूप्लॉइडी कहा था, ठीक है। जब एक पूरा के पूरा सेट बदल जाता है, जैसे कि टू एन में पूरा के पूरा एक अगुणित सेट ऐड हो जाता है तो वो थ्री एन हो जाता है। याद आया पॉलीप्लॉइडी। किसी भी गुणसूत्र, गुणसूत्र समुच्चय के दो या दो से अधिक प्रति पाया जाना, वो दो भी हो सकती है, उससे ज्यादा भी हो सकती है, उसे हम क्या बोलते हैं, पॉलीप्लॉइडी। कौन कौन सी होती है ये, एक सुगुणिता, बहु सुगुणिता, ऐसे पढ़ा था ना, ए, मोनोप्लॉइडी, डाइप्लॉइडी, पॉलीप्लॉइडी, है ना, लास्ट वाला जो हमने पढ़ा था। तो ट्राइसोमी वाली बात नहीं कर रही हूं मैं, वो ऊपर वाला चैप्टर था, ये नीचे वाला है जहां पे पूरा के पूरा एक सेट बदल जाता है। बहु एलील क्या है? ऐसे लक्षण जो एक से अधिक जीनों द्वारा या एलील द्वारा, स्पेशली एलील, एलील द्वारा प्रदर्शित होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम क्या कहते हैं? बहु एलील या मल्टीपल एलील कहते हैं। और इसका एग्जाम्पल क्या है? एबीओ ग्रुप। अभी बता रही हूं लिखा हुआ, पहले थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया मैंने। चलिए, पॉलीप्लॉइडी जिसको बहुगुणिता भी कहते हैं, जीवों में गुणसूत्र समुच्चय की संख्या जब दो से अधिक होती है वह तो वह जीव बहुगुणित व गुण बहुगुणिता कहलाता है। उदाहरण क्या लिख सकते हो उसका? उदाहरण क्या लिख सकते हो? मैंने आपको बताया हुआ है क्लास के अंदर, इस चैप्टर में नहीं बताया है। जब हमने ये उत्परिवर्तन पढ़ा था, हमने इसको पढ़ा था कृषि वाले चैप्टर के अंदर पढ़ा था। मैंने आपको टिट्रिकेल बताया था, टिट्रिकेल, टिट्रिकेल जो है मैंने आपको बताया था एक संकरित गेहूं है जो गेहूं और राई के कॉम्बिनेशन से बनाया हुआ है, गेहूं और राई के कॉम्बिनेशन से बनाया हुआ है। और ऐसा कहा जाता है कि ये जो है वो एट प्लॉइडी है, मतलब एट एन है और 46 क्रोमोसोम है इसके अंदर। ऐसे ही हेक्साप्लॉइडी गेहूं भी है हमारे पास, हेक्साप्लॉइडी भी है, सिक्स एन वाला भी है, ठीक है। तो सिक्स एन भी हो सकता है, एट एन भी हो सकता है। देखो नॉर्मली टू एन होते हैं, इसमें एक एक सेट बढ़ गया, एक से अधिक, यहाँ पे पहले ही बोल दिया है दो या दो से अधिक सेट बढ़ जाते हैं। टू एन से थ्री एन हो गया, थ्री एन से फोर एन हो गया। और मैंने आपको ये पूरा एक्सप्लेन करके भी बताया था जब हमने ये पढ़ा था कि ऐसा क्यों होता है। कॉल्चिसिन नाम बताया था मैंने, अगर आपको ध्यान है, कि अगर हम कोई कोशिका विभाजित हो रही है उसमें कॉल्चिसिन डाल दें तो वो विभाजित हो जाएगी, लेकिन उसके गुणसूत्र एक ही तरफ रह जाएंगे क्योंकि स्पिंडल फाइबर नहीं बनते। याद आ रहा है? और तभी पॉलीप्लॉइडी हम क्या करवा सकते हैं, इंड्यूस करवा सकते हैं, हम ऐसा कर सकते हैं लैब के अंदर कॉल्चिसिन डाल के, ठीक है। बहु एलील क्या है? मल्टीपल एलील। अब बड़े में आएगा तो लिख दोगे, आपको एग्जांपल दे दिया है मैंने एबीओ वाला, इसमें तीन एलील से प्रदर्शित होता है। ये कौन से है एलील? ये, ठीक है, ये तीन एलील से हमारा ब्लड ग्रुप होता है प्रदर्शित, ठीक है। किसी जीन के तीन या अधिक एलील हो तो उसे बहु एलील कहते हैं, जैसे एबीओ। इसीलिए मैं आज शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस लाई हूँ, क्योंकि हम लॉन्ग टाइप के तो लिख देते हैं, लेकिन जब शॉर्ट टाइप में हमें परिभाषा लिखनी होती है तो हम थोड़ा सा उलझ जाते हैं कि इसको कैसे लिखें। बस परिभाषा, एक एग्जाम्पल, हो गया काम।
चलो नेक्स्ट की तरफ चलें। निम्नलिखित में से कौन से दो दलों के बीच योजक कड़ी है? ये खतरनाक सवाल है, ये मॉडल पेपर के अंदर भी आया है, आ, शायद एमपी वाले मॉडल पेपर के अंदर भी है और यूपी वाले के अंदर भी है। तो इसको एक बार मैंने बच्चों को कहा है, देख ले। अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम हम जो है आ, उसमें बोर्ड से हैं, क्या कहते हैं, राजस्थान बोर्ड से हैं। देखो एनसीईआरटी में ये डिटेल नहीं है, लेकिन देखो चार नाम है, क्या ही ले जाएंगे, चार नाम याद कर लोगे तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। क्वेश्चन आ गया तो फंसना नहीं चाहिए आदमी, ठीक है। हमें तो तैयारी मेरिट की करनी है, तो फिर हम तो एक ही नंबर भी नहीं छोड़ेंगे। क्या है ये सब बताओ। प्रोटोप्टेरा, ये संयोजक कड़ी है, कनेक्टिव लिंक की बात की थी हमने। कनेक्टिव लिंक और मिसिंग लिंक वाला एक क्वेश्चन मैंने करवाया हुआ है, मॉडल पेपर में ही आया था, बिहार वाले में या यूपी वाले में पता नहीं, कहीं भी, भी आया हुआ है, एक मॉडल पेपर के अंदर आया हुआ था, भूल गई मैं, चार पेपर करवा दिए किसमें क्या था। आर्कियोप्टेरिस है भैया, आर्कियोप्टेरिस, तो आर्कियोप्टेरिस और ये प्रोटोप्टेरिस और पेरीप्लेपेटस, ये क्वेश्चन आया हुआ है पेरीपेटस वाला। और एक क्वेश्चन था उसमें पूछा हुआ था तो हमने एकिडना लिखा था, है ना, इतना मुझे याद आ रहा है। पेपर मुझे नहीं पता कि किस मॉडल पेपर के अंदर देखा। चलो सबसे पहला है प्रोटोप्टेरिस किसकी कनेक्टिव लिंक है। कनेक्टिव लिंक क्या होते हैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ जो बच्चे नहीं समझते। ऐसे जीव जिनमें किसी दो वर्गों या समूहों के लक्षण पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं, कनेक्टिव लिंक कहलाते हैं। मिसिंग लिंक्स क्या होते हैं, विलुप्त, जो ऐसे जीव जिनमें दो समूहों के लक्षण पाए जाते हैं परंतु वह अब जीवित नहीं है, वो केवल जीवाश्म अवस्था में उपस्थित है, ठीक है, ये अंतर था, फिर से बता दिया मैंने एक बार। प्रोटोप्टेरिस किसका है, प्रोटोप्टेरिस जो है वो किसका है, पिसीज यानी कि मछली व उभयचर के बीच का है, उभयचर मतलब एम्फीबियंस, ठीक है। पेरीपेटस किसका है, ये तो क्वेश्चन आया हुआ है, है ना, उसके अंदर मॉडल पेपर के अंदर देखा था। ये जो है ये किसका है, एनिलिडा, एनिलिडा व ऑर्थोपोडा का है, याद कर लेना भाई इनको। उसके बाद एकिडना, एकिडना किसका है, स्तनी, स्तनधारी मतलब मेमेलिया, मेमेलिया और रेप्टाइल्स का है, सरीसृप, रेप्टाइल्स, ठीक है। आर्कियोप्टेरिस किसका है, पक्षी व रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स सरीसृप।
और नियोप्लीना किसका है? नियोप्लीना जो पूछा नहीं है वो भी बता देती हूँ, वैसे मैंने मॉडल पेपर में बताया था। मोलस्का वह एनेलिडा का है, एनेलिडा, ठीक है, ये सारे याद कर लेना, हो गया। जैव प्रौद्योगिकी की परिभाषा दो और क्राई प्रोटीन क्या है ये बताना है। जैव प्रौद्योगिकी की परिभाषा दे दोगे क्या है जैव प्रौद्योगिकी, जिसमें जीवधारियों से उससे प्राप्त एंजाइमों का उपयोग करते हुए मनुष्य के लिए उपयोगी उत्पाद व प्रक्रम का विकास किया जाता है, वह तकनीक साथ में ऐड कर सकते हो, वह तकनीक क्या कहलाती है, जैव प्रौद्योगिकी कहलाती है। एक लाइन ऐड कर दोगे। क्राई प्रोटीन क्या होती है, क्राई प्रोटीन क्या है भाई, याद आ रहा है कुछ? यह एक, यह एक विशेष प्रकार की, विशेष प्रकार की प्रोटीन है जिसका निर्माण बीटी, बीटी मतलब बैसिलस थुरिंजिएंसिस, मैंने शॉर्ट में लिखा है, के अंदर क्राई जीन द्वारा होता है, क्राई जीन द्वारा होता है। यह प्रोटीन, यह प्रोटीन कुछ कीटों द्वारा खा लिए जाने पर, खा लिए जाने पर उनके लिए, उनके लिए विषाक्त हो जाती है, विषाक्त हो जाती है, ठीक है। अच्छा ये सुनो, अब और भी बढ़ा सकते हो, इसको बढ़ाना चाहो मैं बोल देती हूँ, आप लिख लेना। क्या बढ़ा सकते हो कि ये आपको पता है यह बीटी के अंदर अविषाक्त होती है, परंतु जब इसे कीट खाता है, क्योंकि कीट में इसे कौन सा माध्यम मिलता है, क्षारीय माध्यम मिलता है, है ना, क्षारीय माध्यम उसकी इंटेस्टाइन के अंदर मिलता है कीट की, तो वो क्या बन जाती है, पॉइजनस बन जाती है। अच्छा ये क्रिस्टलीय प्रोटीन है, यहाँ पे क्रिस्टलीय शब्द लिख दें भाई, यह क्रिस्टलीन प्रोटीन है, ठीक है, क्रिस्टल बना लेती है और उस कीट को खा जाती, मार देती है। और हमने इससे क्या बनाया हुआ है, इससे हमने बीटी कपास बनाया हुआ है। ये थोड़ा बहुत आप और लिख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा आपको गाइड कर दिया है, ठीक है। चलिए निम्न के उत्तर दीजिए। आणविक निदान क्या है? आणविक निदान क्या है भाई? विभिन्न प्रकार के जैव प्रौद्योगिकी का यूज करते हुए, जैव प्रौद्योगिकी, जैव प्रौद्योगिकी द्वारा विभिन्न प्रकार के, विभिन्न प्रकार के रोगों का निदान, निदान का मतलब जांच करना, विभिन्न प्रकार के रोगों की जांच व रोगजनक का, रोगजनक का अध्ययन करना, अध्ययन करना क्या कहलाता है? आणविक, आणविक निदान कहलाता है, डायग्नोसिस, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस कहलाता है। ठीक है, उदाहरण क्या है हमारे पास, क्या-क्या टेक्निक्स पढ़ी है हमने इसके अंदर? बायोटेक्नोलॉजी का पोर्शन है, पीसीआर पढ़ा हमने, एलिसा पढ़ा हमने, ठीक है, ये सारे पढ़े हमने। जीन थेरेपी तो खैर थेरेपी में आ गई, ठीक है, पीसीआर पढ़ लिया, एलिसा के बारे में हमने पढ़ा, एलिसा सही से लिख देती हूँ, मिल गया दोनों। ठीक है, ये सारी टेक्निक्स हम यूज करके क्या कर सकते हैं, डायग्नोस कर सकते हैं चीजों का, क्योंकि हमने कहा था भाई मूत्र परीक्षण या और परीक्षण करेंगे तो हमें टाइम लगेगा। मॉलिक्यूलर क्या करती है, उसको बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई कर देती है, जिससे हमें जल्दी से पकड़ में आ जाती है डिजीज। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास कि द्विरूपता और बहुरूपता में क्या अंतर है। भाई द्विरूपता किसे कहते हैं, डाइमॉर्फिज्म। जब नर और मादा एक दूसरे से अलग दिखते हैं आकार और आकृति में तो हम उसे द्विरूपता कहते हैं। जबकि बहुरूपता किसी जीव का बहुत सारे रूपों में पाया जाना। देखो यहाँ पे डीएनए की बहुरूपता नहीं पूछी है हमने, डीएनए की बहुरूपता भी पढ़ी है। डीएनए का वंशागति रूप में उच्च आवृत्ति पाया जाना डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म कहलाता है, जिसमें हमने वीएनटीआर को पढ़ा था। यहाँ पे डीएनए वाली नहीं पूछी है, अगर डीएनए बहुरूपता पूछी होती तो हम वो वाला पोर्शन लिखते हैं, यहाँ पे सिर्फ बहुरूपता पूछी है तो हम नॉर्मल जीव के बारे में बताएंगे। ठीक है, कई जीवों में नर व मादा को माप, आकार, आकृति में भिन्नता पाई जाती है, जैसे पुरुष और स्त्री, है ना। एक ही जीव के दो रूप क्या कहलाते हैं, द्विरूपता, जिसको डाइमॉर्फिज्म कहते हैं। बहुरूपता क्या है, जब एक ही जीव के बहुत से रूप होते हैं तो उसे हम बहुरूपता कहते हैं। जैसे मधुमक्खी में देखो, मधुमक्खी में वर्कर होती है, है ना, ड्रोन होता है, क्वीन होती है। दीमक में भी ऐसा ही होता है, वर्कर होती है, एक मेल होता है, एक फीमेल होती है, तो ये बहुरूपता है। डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म अलग है, ठीक है, फिर से मैं कह रही हूँ यहाँ पे डीएनए पॉलीमॉर्फ आप चाहे तो लिख सकते हैं एक्स्ट्रा डाल के, क्योंकि हमें यहाँ पे नहीं दिया है डीएनए, और यहाँ पे द्विरूपता के साथ दिया है, इसका मतलब बहुरूपता के बारे में ही बोल रहा है वो। ठीक है, अच्छा, मानव पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में लिखिए। तो ऐसा पारिस्थितिकी तंत्र जो मानव द्वारा निर्मित होता है, जिसको हम एक और नाम से जानते हैं, क्या, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र के नाम से भी जानते हैं, जो मानव द्वारा निर्मित होता है। ऐसा पारितंत्र जिसका मानव द्वारा, जिसका निर्माण, जिसका निर्माण मानव द्वारा किया जाता है, मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है। जैसे कृषि, खेती है, क्या-क्या आ जाएंगे इसके अंदर, खेत, एक्वेरियम, ठीक है, ये सारे जो है फसल उगाना खेत के अंदर, ये सब मानव द्वारा निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र है। पारिस्थितिकी तंत्र मनुष्य द्वारा निर्मित एक अस्थायी, और ये अस्थायी भी होते हैं, ये बात भी हमने क्लास के अंदर देखी है, ये हमने सब देख रखा है बच्चों इन्वायरमेंट वाले चैप्टर में। दो प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र, पारि, पारि प्राकृतिक और कृत्रिम। ये अस्थायी होते हैं, कुछ समय के लिए होते हैं। एक्वेरियम आप चाहो हटा दो, खेत आपने आज फसल बोई है कल नहीं बोओगे, जिससे विश्व के प्रमुख प्राकृतिक पारितंत्रों तथा उनको आकार प्रदान करने वाले घटकों का ज्ञान होता है। कृषकों द्वारा फसल की प्राप्ति के लिए यह एक स्थायी रूप से तैयार किया जाता है, क्योंकि वही आपको समझ नहीं आएगा इसलिए मैंने इसको बड़ा कर दिया है, वैसे ये एक नंबर के क्वेश्चन में ही था, ठीक है। लेकिन यह कृषकों द्वारा फसल को प्राप्ति करने के लिए अस्थायी रूप से तैयार किया जाता है, लेकिन यह अपने आप में पूर्ण होता है। इसमें सब कुछ है, उत्पादक भी है, उपभोक्ता भी है, है ना, इसको खाने वाले भी हैं, सब रहेगा, पारिस्थितिकी तंत्र का ही काम करेगा, एक्वेरियम भी ऐसा ही काम करेगा। इस तंत्र में अधिक से अधिक उत्पादक प्राप्ति हेतु उर्वरकों, कीटनाशकों, रसायनों आदि का बेतहाशा उपयोग किया जाता है। बेतहाशा मतलब बहुत ज्यादा, ठीक है, एक्सेसिव, ठीक है। तो ये तो थे हमारे भाई Important क्वेश्चंस। इस प्रकार हमें स्वार्थ के लिए मानव पर्यावरण में परिवर्तन लाता है, हम हमारे यूज के लिए कर रहे हैं। परिवर्तन इतना अधिक होता है कि इनको कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र, वर्ड आ गया है भाई, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। कभी-कभी ये नुकसानदायक भी हो सकता है, पॉल्यूशन फैलाएगा आपको। मानव निर्मित स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में गांव, शहर, आर्चर्ड, आर्चर्ड क्या होते हैं, जिनको ऑर्चियार्ड भी कहते हैं, जहाँ पे फ्रूट उगाए जाते हैं ना, गार्डन के अंदर फ्रूट और सब्जियां वगैरह उगाई जाती है। वृक्षारोपण, जंतुओं सहित बगीचे, पार्क, ये सब प्राकृतिक कृत्रिम वाले उदाहरण हैं। देख लो, वही लिख लो अगर नहीं लिखे हैं कहीं तो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इसी प्रकार मानव निर्मित जलीय पारिस्थितिकी तंत्र बड़े बांध, जलाशय, नहरें, मत्स्य पालन के लिए तालाब भी बनाए जाते हैं। मछली पालन के लिए जो आप मछली पालन भी हमने देखा है, जो पॉन्ड वगैरह आप बनाएंगे फार्म के अंदर, वो सब आपने बनाए हैं, कृत्रिम रूप से हैं। तो ये सब तालाब तो देखो प्राकृतिक रूप से आता है वैसे तो, लेकिन अगर हम उसे बना रहे हैं मछली पालन के लिए, मछली पालन के लिए जब आप तालाब बनाएंगे तो आप कृत्रिम रूप से बना रहे हैं। एक तो नेचुरली पाया जा रहा है और एक आप बना रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है अंतर परिवर्तित गाय का नाम और इसमें कौन सा विशेष प्रोटीन होता है। अंतर परिवर्तित गाय मतलब हमने कौन सी गाय बनाई है भाई, ये चैप्टर नंबर नाइन है शायद, जहां पे हमने प्रजनन वाला नहीं, जैव प्रौद्योगिकी वाले चैप्टर के अंदर ही है। कौन सी गाय बनाई थी? रोजी। क्या था इसके अंदर? इसके अंदर अल्फा लैक्टो एल्ब्यूमिन नामक प्रोटीन की मात्रा ज्यादा थी, है ना। गाय बनाई थी ना हमने जैव प्रौद्योगिकी से, रोजी नाम है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, आया हुआ है, यहाँ ईयर भले ही नहीं लिखा हुआ है लेकिन ये आया हुआ क्वेश्चन है। जीवाणु जनित किन्हीं चार प्रतिजैविकों के नाम बताओ।
लिख लेंगे यहाँ पे, मैंने लिख दिए हैं। पेनिसिलिन जो है, पेनिसिलियम नोटेटम, ये तो वैसे ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद टेरामाइसिन जो है, स्ट्रेप्टोमाइसिन रेसोसम, ये एनसीईआरटी में पीछे क्वेश्चन भी है, इसलिए मैंने इसको लिया है और ये आया हुआ क्वेश्चन भी है, ठीक है, दोनों ही है, ये आया हुआ है, एक बार आया इसलिए मैंने ईयर नहीं लिखा है, लेकिन एनसीईआरटी में पीछे पूछा हुआ है, वही ऊट पटांग वाला सवाल पूछा हुआ है कि गूगल से देखकर बताओ कि कौन कौन से हैं, ऐसा कुछ सवाल है इसी चैप्टर के अंदर। एरिक्रोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, एरिथ्रिन्स और स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये दो तो इंपॉर्टेंट है, बाकी आप जो है ये पूछे हुए भी हैं, क्योंकि ये आपको चार बोला है तो फिर मैंने चार लिख दिया। बैक्टीरिया से पूछा है, ठीक है, जीवाणु जनित पूछा है, वैसे तो पेनिसिलिन कवक है, लेकिन हम भाई ठीक है लिख दिया हमने, क्योंकि वहां पे सूक्ष्म जीव के हिसाब से लिख दिया है, क्योंकि पेनिसिलिन जो है, पेनिसिलिन तो भाई कवक है ना, ठीक है। स्ट्रेप्टोकोकस, ये सारे बैक्टीरिया हैं। आ जाओ, हो गया। तो आज के हमारे शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस ये थे। लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताएंगे कि कैसा रहा आपका ये शॉर्ट टाइप वाला सेगमेंट। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।